इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह फेफ़डों यानि की जैसे निमोनिया, कान, गले, निजल साइनस, यूरिनरी ट्रैक्ट, त्वचा, सॉफ्ट टिश्यू, हड्डियों और जोडों के इंफेक्शन में प्रभावी है। इसका इस्तेमाल सरजरी के दौरान संक्रमन को रोकने में भी किया जाता है। पेट खराब होने से बचाव के लिए CRX-500 टैबलेट को भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। डौक्टर द्वारा निर्धारित शेडियूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। लेकिन आपको अपने डौक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटिबाउटिक का कोस हमेशा पूरा करना चाहिए। लिए काम नहीं करेगी। जरूरत नहोने पर भी एंटिबाउटिक का इस्तिमाल करने से यह भविश्य में होने वाले संक्रमन के लिए कम प्रभावी हो सकता है। इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में रैश, उल्टी, लीवर एंजाइम में बढ़ जाना, मिचली आना और डायरिया यानी की दस्त शामिल हैं। यह आम तोर पर हलके हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसका उपयोग करने से पहले, अगर आपको किसी भी एंटीबाउटेक से अलजी हैं, या किड्नी या लिवर समबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्यूंकि उन पर इस दवा का असर पर सकता है या वे इस पर असर डाल सकती हैं। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें।